Hello parents, welcome to our channel papanoofunart। तो आज की वीडियो है इंग्लिश की worksheet फॉर क्लास थ्री। इसमें तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वो, वो मैंने कवर किए हैं। एक सेंटेंस कैसे बनाते हैं, दूसरा है पार्ट ऑफ सेंटेंस और तीसरा है इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की पहचान। ठीक है, ये सभी तीन टॉपिक जो हैं वो डिटेल में मैंने डिस्कस किए हैं इस worksheet में। अगर आपको ये वाले, अ, टॉपिक्स समझने हैं तो worksheet को एंड तक ज़रूर देखना। हम एक्सरसाइज भी प्रैक्टिस करेंगे इसमें। तो स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियोस को एंड तक ज़रूर देखा करें। ठीक है, तो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आता है सेंटेंस। सेंटेंस क्या होता है? Sentence is a group of words that makes a complete sense और मीनिंग। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर एक लाइन लिखी है, इसमें मैंने कितने सारे वर्ड्स लिखे, इन सभी को मिलाकर ही एक सेंटेंस बनता है। अगर मैं एक वर्ड छोड़ दूँ, एक रहने दूँ, या फिर दो वर्ड लिखूँ बाकी रहने दूँ, तो वो सेंटेंस नहीं बनता। ठीक है, a sentence always begins with capital letter. जिस सेंटेंस की शुरुआत हमेशा कैपिटल लेटर्स की होती है और it always ends with a full stop, question mark और एन एक्सक्लेमेशन मार्क। और ये हमेशा एंड कैसे होता है? फुल स्टॉप के साथ, क्वेश्चन मार्क के साथ और एक्सक्लेमेशन जो साइंस हैं, ठीक है, उनके साथ एंड होगा। For example, Supriya eats mango. ठीक है, इस ये सेंटेंस में हमें समझ आ रहा है कि वो कहना क्या चाह रहे हैं कि सुप्रिया ने मैंगो खाए। ठीक है, तो अगर वो सेंटेंस मीनिंग क्लियर हो रहा है भी उसमें क्या कहा रा-, जा रहा है, किसके बारे में कहा जा रहा है, तो वो एक कंप्लीट सेंटेंस है। तो स्टार्ट करेंगे इसकी फर्स्ट एक्सरसाइज के साथ। तो एक्सरसाइज है, कम, अ, यहाँ पर हिंट्स हैं, प्लीज़ ओपन द डोर। ठीक है, तो यहाँ पर आएगा ओपन द डोर। तो ये सेंटेंस बन गया कि कृपया दरवाज़ा खोलें। तो सेंटेंस का मतलब समझ आ रहा है किसके बारे में बात हो रही है, तो ये एक कंप्लीट सेंटेंस है। Give me good, no sorry, give me a mango, give me a mango. I read good books. ठीक है, I read good books. Dash lives in jungle, lion. Dash sings bhajan, Mohini. किसी का नाम है। Supriya is a beautiful girl, is a beautiful girl. देखो यहाँ पर क्या था कि यहाँ पर सेंटेंस के दो पार्ट्स थे, ठीक है, एक सब्जेक्ट्स और एक प्रेडिकेट्स। तो ये टॉपिक जो हम नेक्स्ट में समझेंगे, पर आपने देखना है कि यहाँ पर देखो मैंने सुप्रिया और उसके बाद इज़ ए ब्यूटीफुल गर्ल, ये मैंने इज़ ए भी इसके साथ में लिखा है। तो ये आपको नेक्स्ट टॉपिक में समझाऊंगी, तो उसमें ये सभी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। तो वीडियो को आपने एंड तक जरूर देखना है।
जैसे इसकी सेकंड एक्सरसाइज करेंगे, Rewrite the group of words to make sentence, use capital letters and full stop. यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं वो आगे पीछे करके लिखे हैं, उनका सेंटेंस का मीनिंग नहीं बन रहा। हमने प्रॉपर उनको करेक्ट ऑर्डर में लिखना है ताकि वो कंप्लीट उनका मीनिंग निकले और वो कंप्लीट सेंटेंस बने। Sun the east rises in the, तो यहाँ पर सबसे पहले आएगा the sun rises in the east. देखो यहाँ पर इसका सेंटेंस पता चल रहा है क्या बात हो रही है और उसका मीनिंग भी क्लियर निकल के आ रहा है। बर्थडे इज़ माई टुडे, तो यहाँ पर बनेगा टुडे इज़ माय बर्थडे, ठीक है, good. Girl A is beautiful Reena, तो यहाँ पर आएगा Reena, Reena is a beautiful girl. Next इसका fourth, father doctor A is my, तो यहाँ पर आएगा my father is a doctor, ठीक है। होप आपको जो टॉपिक है वो थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा। तो बच्चों को आपने ऐसे जंबल वर्ड्स जो हैं वो देने हैं ताकि वो उनको रीअरेंज करके कंप्लीट जो है वो सेंटेंस बनाना भी सीखें और बोलना भी सीखें। नेक्स्ट करेंगे इसका पार्ट टू जो मैंने अभी बताया था आपको, पार्ट्स ऑफ सेंटेंस हमने करना है study. We will study of sentence which is made up of two parts. कौन से टू पार्ट्स होते हैं? एक सब्जेक्ट होता है और प्रिडिकेट्स होता है। The person और thing we speak about is subject, ठीक है। जैसे यहाँ पर रीना था, रीना एक सब्जेक्ट है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। The person और a thing we speak about it subject and what we speak about the person और थिंग is predicates. हम उसके बारे में कौन सी बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं, वो क्या है, वो प्रेडिकेट्स है, ठीक है। तो ये सभी इज ए, ये हेल्प जो होते हैं इसके साथ ही ऐड कर देंगे और जो सब्जेक्ट है वो अलग करेंगे। तो नेक्स्ट एक्सरसाइज इसके साथ रिलेटेड होगी, जैसे for example the peacock. The peacock क्या होगा, सब्जेक्ट, और is a bird is a predicates, ठीक है। डूइंग वर्ड्स जैसे लाइक, इज, एम, आर, ये सभी इसके साथ ही ऐड ऑन हो जाएंगे, ठीक है। तो इसकी एक्सरसाइज हम प्रैक्टिस करेंगे।
यहाँ पर करेंगे add a subject to these sentences. यहाँ पर हमने सब्जेक्ट ऐड करने हैं, ध्यान रखना है बच्चों। Dash is my favourite fruit, कौन सा है? मैंगो की बात हो रही है, ठीक है, गुआवा, ग्रेप्स। नेक्स्ट है dash grow in the garden, garden में फ्लावर्स, ठीक है। Dash is a black, crow is a black. Dash build nest, birds. Dash has 12 months a year, ठीक है। तो ये सभी सब्जेक्ट्स थे और ये बाकी क्या थे? प्रीडिकेट्स। नेक्स्ट करेंगे इसके साथ ही इसमें सब्जेक्ट ऑलरेडी फिल हैं तो आपने प्रीडिकेट्स को यहाँ से हिंट लेके इसमें फिल करना है। The hen has 4 chickens, तो hen has 4 chickens. The cow gives us milk. ऐसे बच्चों को जो, अ, सेंटेंस बनाने में बहुत ही आसानी होती है। Parrots flew out of the cage, और उनको मीनिंग भी समझ आता है, जैसे उनकी वोकेबलरी भी बूस्ट होगी ऐसे ही एक्सरसाइज, क्योंकि वर्ड्स की वो, अ, क्या कहते हैं मीनिंग्स उनको क्लियर होंगे, ठीक है। Jaipur is a beautiful city, is a beautiful city. Next, the sky is clean today, ठीक है। तो ये इसकी सेकंड एक्सरसाइज थी और आपने, अ, नेक्स्ट एक्सरसाइज है वो इंटेरोगेटिव पे होगी, तो स्टार्ट करेंगे वो भी। Interrogative sentences, interrogative sentences are used for asking questions. These sentences end with sign, ये वाला साइन लगता है इंटेरोगेटिव साइन में। तो एग्जाम्पल है इज़ इट रेनिंग, क्या बारिश हो रही है। आर माई क्लोथ्स डर्टी, क्या मेरे कपड़े गंदे हैं। तो इसका मतलब होता है कि आप यदि किसी से प्रश्न पूछते हैं तो वो इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के अंडर आता है, ठीक है। और वो सेंटेंस हमेशा उसकी एंडिंग जो होती है वो क्वेश्चन मार्क के साथ ही होगी, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे इसकी पहली एक्सरसाइज। देखो यहाँ पर हम एक्सरसाइज करेंगे, स्टेटमेंट्स है आंसर में, पर हमने इनको क्वेश्चंस में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले तो सब्जेक्ट है, तो बाकी प्रेडिकेट्स है, तो हमने प्रेडिकेट्स को आगे रखना है और सब्जेक्ट जो है वो पीछे चले जाएगा, ठीक है। और एंड में क्वेश्चन मार्क जरूर लगेगा, आपने ध्यान से क्वेश्चन को देखना है। Sapna is a good girl, तो इसको क्वेश्चन में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे करेंगे, is Sapna a good girl, ठीक है, is Sapna a good girl, और एंडिंग होगी क्वेश्चन मार्क के साथ। दे हैव टू चॉकलेट, तो यहाँ पर have they two chocolates. Hope आपको क्लियर हो रहा है। They have gone to school, तो यहाँ पर आएगा have they, have they gone to school. We are late for school, तो यहाँ पर आएगा are we late for school. कुछ नहीं, बस इनको आगे पीछे करके क्वेश्चन मार्क लगाना है। Are we late for school, ठीक है। क्वेश्चन मार्क लगाना नहीं भूलना। और जो इनके is, am, are, was, were, what, when, how, ये सभी वर्ड्स हैं, ये क्वेश्चन मार्क में हमेशा फर्स्ट, फर्स्ट नंबर पर ही लिखे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इज़, हैव, हैव, आर, अगर यहाँ पर वॉज होता, हाउ होता, व्हाट होता, व्हेन होता, हुम होता, वो सभी इसके फ्रंट में ही लगते हैं, ठीक है। तो उसके सेंटेंस की शुरुआत ही इन वर्ड्स के साथ होती है। तो नेक्स्ट एक्सरसाइज भी इसकी प्रैक्टिस करेंगे हम। तो यहाँ पर मैच द कॉलम करेंगे हम, फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम, दोनों कॉलम्स को मैच करेंगे कि वो कंप्लीट सेंटेंस में बन जाए। Is Mahesh a good singer? Have you come to my house? Is your grandmother an old woman? Am I right? और is he a wise man? ठीक है, तो यहाँ पर भी आपने देखा इज, हैव, एम, इज, ये सभी वर्ड्स हैं, इनके साथ ही इन क्वेश्चंस सेंटेंसेस की शुरुआत होती है। नेक्स्ट करेंगे इसकी third exercise, convert the following into answering. यहाँ पर क्वेश्चंस हैं, इनको आंसर में कन्वर्ट करना है। Shall we go to the movie, तो यहाँ पर आएगा we shall go to the movie, हम शायद मूवी देखने जाएंगे। Was he a kind king? He was a kind king. जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करवाएंगे बच्चे को उतनी जल्दी रूल्स और रेगुलेशन अच्छी तरह से याद रहेंगे, ठीक है। विल शेखर हेल्प यू, तो यहाँ पर आएगा Shekhar will help you.
ठीक है, बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करवाएं ता जो कि उनको रूल्स और रेगुलेशन इंग्लिश के अच्छी तरह से याद रहें और ग्रामर की मिस्टेक्स जो होती हैं वो उनकी कम हो। तो ये थी पेरेंट्स आज की क्लास थ्री की worksheet. होप आपने एंड तक जरूर देखी होगी और ये worksheet आपके लिए हेल्पफुल रही, रही होगी। तो वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और घर पे बच्चों को ये worksheet ज़रूर प्रैक्टिस करवानी है ताकि उनका सिलेबस भी अप टू डेट रहे और उनकी ग्रामर जो है वो भी इम्प्रूव हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with new subject. Till then thank you.